नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो कैटालिस्ट रिकॉर्ड्स का वीडियो है और इसका टाइटल है Iran visa free for Indians Pakistani public crying. तो जी हां, ईरान जो पाकिस्तान का पड़ोसी देश है, ईरान जो एक मुस्लिम देश है, ईरान जिसे ये बिरादर मुल्क कहते हैं, उस ईरान ने पाकिस्तानियों को चपेट मारते हुए कहा कि जी हम भारतीयों को बहुत प्यार करते हैं और भारतीयों के लिए कर दी है वीज़ा फ्री एंट्री। और हम जानते हैं कि ईरान में भारतीयों को कितनी इज्जत मिलती है, कितना उनका स्वागत किया जाता है, किस नज़र से देखा जाता है और पाकिस्तानियों को किस नज़र से देखा जाता है, यह भी हमने देख लिया है। तो इसके बाद जाहिर सी बात है कि पाकिस्तानियों का रोना धोना शुरू होगा कि अरे यार ये मुसलमान देश कैसे वो काफिर देश के साथ हाथ मिला रहा है और उनको वीज़ा फ्री कर रहा है और हमें घुसने नहीं देता। चलिए सुनते हैं पाकिस्तानियों को।
नाज़रीन, आज जिस टॉपिक के ऊपर मैं पाकिस्तानी अवाम का रिएक्शन लेने जा रहा हूँ वो बेसिकली ईरान से आई ख़बर है। जी हाँ, ईरान ने भी Indians के लिए जो है वो वीज़ा फ्री एंट्री कर दी है अपनी कंट्री के लोगों को, जो है जो इंडिया में रहने वाले लोग हैं, तमाम Indians को जो है वो वीज़ा फ्री एंट्री कर दिया। अगर पाकिस्तान के ईरान के साथ ताल्लुकात की बात की जाए तो काफ़ी अरसे से जो है वो बड़े गहरे ताल्लुकात हैं, लेकिन आज भी पाकिस्तानियों को ईरान जाने के लिए जो है वो वीज़ा फ्री एंट्री की सहूलत जो है वो मयस्सर नहीं है। इस हवाले से चलकर मैं पाकिस्तानी से राय, उनकी राय जानूंगा, उनकी इस बारे में क्या राय है, आपकी क्या राय है, आप comment सेक्शन के अंदर बताएं। मैं इधर चलकर पाकिस्तानी अवाम की राय जानता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका नाम?
वालेकुम अस्सलाम। इमरान हैदर।
क्या करते हैं आप?
जॉब।
किस चीज़ की जॉब करते हैं आप?
हॉस्टल मैनेजमेंट।
हॉस्टल मैनेजमेंट के अंदर है। मेरा बेसिकली सर आज आपसे क्वेश्चन ही है, अगर हम पाकिस्तान पाक ईरान रिलेशनशिप की बात करें, क्या लग रहा है किस नौइयत के जा रहे हैं और काफ़ी अरसे से किस नौइयत के थे?
जी जी। पहले तो सर बहुत अच्छे थे और अच्छे रहने भी चाहिए, क्योंकि हमारा जो रिलेशन ईरान के साथ है वो बेसिकली ज़ियारात का मोस्टली ज़्यादातर होता है। उसके अलावा ईरान हमारा एक बेस्ट सप्लायर है, हमें गैस और तेल मुहैया करने का करीबी पड़ता है ज़रिया जो हमारा।
सर लेते तो है नहीं अमेरिका के प्रेशर में, वो देता है लेकिन हम लेते नहीं।
हाँ नहीं नहीं, लेकिन रीज़न सबको ही पता है कि आउटडोर एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, आता वहाँ से भी है।
हम्म,
अभी हमारा गैस लाइन का एक मुआहदा था जो इन्होंने बीच में पोस्टपोन कर दिया था, तो उस वजह से भी मसाइल हमारे ऊपर आए हैं।
तो तो
तो दूसरे नंबर पे ये है कि ईरान जो है ना बेसिकली वो फ्रंट फुट पे नहीं आता।
ठीक है।
बेसिकली जो भी होते हैं ना मामलात, वो इधर से ही पहले पाकिस्तान की तरफ से ही होते हैं, क्योंकि इस चीज़ को समझने के लिए आजकल जो बेसिक चीज़ है ना वो हमारे आजकल के सियासी हालात हैं, जो इस तरफ हमें हमें टर्न लेने को कहते हैं कि वाकई ये मसाइल इधर से ही हैं। क्योंकि माजी में जहाँ तक भी जाए ना, कभी भी ईरान ने फर्स्ट अटैम्प्ट की ही नहीं है।
हम्म
जब भी हुआ है पाकिस्तान की तरफ हुआ है। लेकिन अभी जो लास्ट टाइम हुई हैं मामलात, तो उसमें ये है कि उनका मौक़िफ़ ये था कि इसराइली मतलब कुछ दहशतगर्द या वो उनके हेल्पर कह सकते हैं, उनको उन्होंने ना पनाह दी हुई थी। तो पाकिस्तान को बेसिकली ना अगर या तो उनका जवाज़ मान लेना चाहिए या फिर पाकिस्तान को क्लैरिटी देनी चाहिए इस चीज़ पे।
मेरा आपसे क्वेश्चन क्वेश्चन ये है कि हमें हमेशा यही बताया गया कि हमारे हमारे पड़ोसी कंट्रीज़ के साथ बड़े गहरे, बड़े दरीना ताल्लुकात हैं, चट्टानों से ज़्यादा मजबूत हमारे ताल्लुकात हैं। लेकिन अगर हम वीज़ा फ्री पॉलिसी की बात करें या अगर हम किसी भी और पॉलिसी के ऊपर आके बात करें तो Indians जो उनसे हैं उनको बहुत ज़्यादा मतलब जो है वो अच्छे तरीके से उनके साथ बिहेव किया जाता है। अभी ईरान ने भी जो है वो तमाम Indians के लिए वीज़ा फ्री एंट्री कर दिया अपनी कंट्री के लोगों के लिए।
जी। जी जी।
आखिर क्या वजह है कि ईरान ने Indians को क्यों वीज़ा फ्री एंट्री किया और ये सहूलत पाकिस्तानियों को क्यों नहीं है?
सर पाकिस्तानियों के लिए सहूलियात हैं, लेकिन इंडिया वाले सर बात एंड पे यही आ जाती है कि जो हमारे हुकूमत चलाने वाले होते हैं ना, ये सारे अवामिल कंट्रोल करने होते हैं उन्होंने।
ठीक है।
रिलेशनशिप्स हमेशा ऊपर लेवल पे होते हैं। अवाम तो आप बॉर्डर क्रॉस कर जाएं, वो मिल जाएं, वो खुद केयर करना शुरू कर देते हैं, वो ये भी नहीं पूछते कि आपका वीज़ा है या नहीं है।
ठीक है।
अवामी मामलात कभी भी संगीन नहीं होते। जो हमारे ऊपर वाले हैं ना, हमें यानी कि एक रुख दिखाया जाता है और दूसरा रुख नहीं दिखाते, जिस वजह से मसाइल पेश आते हैं। तो इंडिया वाले जो है ना बेसिकली वो रिलेशनशिप पूरी दुनिया के साथ बना रहे हैं और हम पूरी दुनिया के साथ बिगाड़ रहे हैं।
हम्म।
तो इस वजह से मैं कहता हूँ कि वो इंडिया वालों की तरफ हो गए हैं मूव।
सर थोड़ा सा आपका भी इस हवाले से पॉइंट ऑफ व्यू मैं लेना चाहूँगा। बात अगर ईरान की की जाए, हमें यही बताया गया कि ईरान हमारा मुस्लिम कंट्री है, हमारा भाई है, लेकिन वीज़ा फ्री एंट्री की अगर बात की जाए तो Indians जितने भी हैं इंडिया के रहने वाले लोगों को जो है ईरान ने वीज़ा फ्री एंट्री कर दिया है। क्या कहना चाहेंगे एज अ पाकिस्तानी? आज भी पाकिस्तानी अगर कोई ईरान विज़िट करना चाहे तो उसको वीज़ा लेना पड़ता है, लेकिन Indians अब बगैर वीज़ा के जो है वो ईरान का ट्रैवल कर सकते हैं।
सबसे पहले तो यही बात है ना कि पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है ना, वो किसी कंट्री में भी चला जाए ना तो उसको इज़्ज़त नहीं दी जाती।
ठीक है।
वो इसी वजह से कि जो पॉलिटिक्स है ना हमारे, उन्होंने स्ट्रॉन्ग नहीं बनाया। अगर वो अच्छा काम करते, सबके साथ रिलेशन रखते, तो मुझे उम्मीद है कि ऐसा ना होता।
आखिर क्या वजह है Indians को हर जगह पे क्यों इतनी वैल्यू दी जा रही है, इतनी इंपॉर्टेंस दी जा रही है? आप दुबई की बात कर लें, आप बहुत से इस्लामिक कंट्रीज़ की बात कर लें, इस टाइम हर इस्लामिक कंट्री का झुकाव रुझान जो है वो भारत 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 ही क्यों बना हुआ है?
सर देख लें, पीछे कुछ अर्सा पहले की बात है कि जो बिल गेट्स है वो पाकिस्तान में आना चाहता था, वो अपनी ब्रांच बनाना चाहता था।
ठीक है।
तो हमारे पाकिस्तानी जो बैठे हुए हैं उन्होंने कहा था कि ये होता क्या है, उन्होंने कहा था ना कि माइक्रोसॉफ्ट का अपने ऑफिस बनाना है, तो वो कह रहे थे ये होता क्या है, जब इनको पता ही नहीं है कि वो क्या है।
ठीक है।
बिल गेट्स ने जाके इंडिया को दे दिया, उन्होंने वो ले लिया, उससे उनको बड़ी रिस्पेक्ट मिल रही है।
हम्म।
अगर वो हमारे यहाँ बना होता तो हमारे सब खुशहाल होते।
नहीं तो सर आपको लगता है कि वहाँ पे टैलेंट ज़्यादा है, उधर चीज़ों की कदर की जाती है, इन लोगों को यही नहीं पता कि होता क्या है?
या वहाँ पे टैलेंट है ना, वहाँ पे जो प्रमोट करते हैं ना, तो इस वजह से सबको लगता है कि वो अच्छे हैं।
हम्म।
और हमें जो है हर बंदे डिमोटिवेट कर रहा है। अगर मैं कोई काम करना चाहूँ तो वो कहते हैं यार ये नहीं। अगर मैं अभी कह देता हूँ कि इमरान खान अच्छा बंदा है तो मुझे जेल में डाल देते हैं। अगर मैं कहता हूँ कि नवाज़ शरीफ अच्छा बंदा है तो फिर भी मुझे ज़लालत है।
हालात हाज़रा के मुताबिक क्या लग रहा है कि अगर हम भारत की बात करें, भारत और पाकिस्तान में कितना फ़र्क आ गया है डेवलपमेंट के अंदर अगर देखा जाए?
पहले तो अभी तो बहुत सारा फ़र्क है, हम तो बहुत पीछे चले गए हैं ना।
हम्म।
हम तो तकरीबन उन्नीस सौ अठानवे में चले गए हैं, जब पहले यही हालात थे, अब फिर भी वही हैं। हम फिर गरीब आवाम तो फिर भी रोड पे आ गए हैं ना। अब ईरान कैसे हमें सपोर्ट करेगा, जबकि अगर हमें कोई ऑफ़र देते हैं तो हम पहले कहते हैं कि हमारा हिस्सा कितना है, ठीक है, पहले हम अपना हिस्सा कंसीडर करते हैं, उसके बाद ही हम बताते हैं कि यार ठीक है आप हमारे साथ ये डील करते हैं तो हम आपको यहाँ पे काम देते हैं, सब कुछ करते हैं।
हम्म।
डील नहीं देते तो बात ख़त्म।
आपको लगता है इंडिया जो है वो फैसिलिटेट करता है उस तरीके से हर कंट्री को कि वो खुशी खुशी उसके साथ जाकर डील करती है?
हाँ ऐसा होता है, मोस्टली ऐसा ही होता है, इसलिए तो वो ऊपर जा रहा है, वो सबके साथ सही सेटलमेंट कर रहा है। और हमारे पाकिस्तानी में यही होता है कि बस बैठे रहो।
अगर मैं आपको एक मज़ीद एक और इन्फॉर्मेशन ऐड करता चलूँ, अभी नरेंद्र मोदी जो कि इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने अपनी स्पीच के अंदर ये कहा कि बहुत जल्द हम पूरे भारत को जो है वो इलेक्ट्रिसिटी फ्री कर देंगे, कि वहाँ पे बिजली के बिलों नहीं आया करेंगे, बिजली पूरे भारत में फ्री हो जाएगी। अभी भी कुछ यूनिट्स जो है पूरे भारत के अंदर फ्री है, लेकिन वो कह रहे हैं बहुत जल्द पूरी फ्री कर देंगे बिजली। सर क्या लग रहा है अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो पाकिस्तान में कितने बिजली के बिल आ रहे हैं और भारत कहाँ पे स्टैंड कर रहा होगा?
सर देखें ना, यहाँ पे बिजली की बात करें तो यहाँ पे बिजली तो जैसे कि एक तो है ही कीमती चीज़ है, कीमती असासा बन चुका है।
ठीक है, सही।
जबकि एक इंसान का बिल है वो जहाँ पे पाँच सौ आना था वहाँ पे सत्रह हज़ार आ रहा है। मेरा ख़ुद का पिछली बार सत्रह हज़ार आया, छोटी सी शॉप थी, ठीक है, जबकि मेरे यूनिट थे सतानवे और उनका बिल था सत्रह हज़ार रुपये, ठीक है। और यहाँ पे मोस्टली यही हो रहा है कि लोगों को दबाया जाता है, जो ना माने उसको दबा दिया, ठीक है, और जो मान गया उसको फिर छोड़ दिया।
हम्म।
तो इंडिया में तो यही चीज़ है ना कि वो खुद को ग्रोथ कर रहे हैं और हम लोग खुद ही को खुद मार रहे हैं।
सर भाई का पॉइंट ऑफ व्यू है कि अगर इंडिया के मुताबिक पाकिस्तान को देखा जाए तो इस टाइम हम 1980 की ज़िंदगी जो है वो पाकिस्तान में गुजार रहे हैं। बिजली की मैंने भाई को बात बताई है, उधर के प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने रिसेंटली अपने जलसे में कहा कि बहुत जल्द हम पूरे भारत को बिजली फ्री कर देंगे, इलेक्ट्रिसिटी बिल किसी का भी नहीं आएगा। अभी भी कुछ जगहों पे 500 यूनिट फ्री है, कुछ जगहों पे 300 यूनिट फ्री है। क्या कहना चाहेंगे कि जहां भारत बिजली फ्री करने जा रहा है वहां आज भी हम लोड शेडिंग के मसले मसाइल से बाहर नहीं निकल पा रहे?
सर जी एक ना पाकिस्तान में ना एक बैरियर बना दिया गया है कि टैलेंट वाला बंदे को ना ग्रो करने ही नहीं देते। ख़ास तौर पे कंपनीज़ को इतनी मतलब छूट दे दी गई है कि अगर उनके अगेंस्ट कोई टैलेंट वाला बंदा आता है ना तो वो बंदा बाद में पाकिस्तान का कभी पॉपअप हुआ ही नहीं है, वो हमेशा ही दबा दिया गया। मोस्टली इन्वेंशन हैं बहुत सी, मतलब कुछ एक पानी वाली कार बनाई थी उसका भी नाम।
मुझे पता था यही चीज़ आने वाली है, मुझे पता था कि पानी से चलने वाली कार। अरे यार कभी तो इस बात पर सोचो कि पानी से चलने वाली कार अगर हो जाती तो पूरी दुनिया तेल के पीछे क्यों भाग रही है? तेल क्यों, हम क्यों तेल खरीद रहे होते यार? हमें तेल खरीद कर इतना पैसा खर्चा करते क्यों करते? बाकी देश क्यों करते? वो पानी से ना, पानी तो अवेलेबल है, पानी से ना चला लेते। कैसे मूर्खों वाली बात करते यार तुम लोग।
निशान ख़त्म हो गया। एक आजकल ट्रेंड बना हुआ है, जनरेटर बनाते हैं एक दो मोटरों को इकट्ठा करके, वो भी प्रमोट करने के लिए कोई आगे नहीं आया। बाकी ई व्हीकल्स हैं उनकी तरफ भी कोई रुझान नहीं हुआ। देखें अब और तो और अफ़गानिस्तान भी सुपर कार्स बना रहा है।
<laughs> बिल्कुल सर, आप अफगानिस्तान की बात करते हुए हंस रहे हैं, अफगानिस्तान कितना आगे निकल गया।
हाँ जी हाँ जी, उन्होंने बिल्कुल वो
बांग्लादेशी टका कितना आगे निकल गया।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है सर। और मोदी ने तो वाज़ेह तौर पे कह दिया कि पाकिस्तान को भाई हम क्या उजाड़ेंगे, उनके लिए उनके वो आ, कहते हैं कि उनके सियासी काफ़ी हैं, उनके जो निगरान है वज़ीर हैं वही काफ़ी हैं, हमारा अब कोई ताल्लुक नहीं है, वो खुद ही डूब रहा है, हमें क्या फ़ायदा उनकी आग में हाथ देने का।
सर जिस नाम पे आज़ादी ली थी, जो हकूक़ की हम बात करते थे, आपको लग रहा है मौजूदा पाकिस्तान में वो तमाम चीज़ें पाकिस्तान में मिल रही हैं? और जो बेसिक बुनियादी चीज़ें हैं, बिजली हो गई, खुराक हो गई, पाकिस्तान उन तमाम चीज़ों को कर रहा है। और जिनसे लेके आए थे तो वहाँ पे क्या ज़िंदगी है और यहाँ पे क्या ज़िंदगी है?
सर जी पूरी दुनिया में ना कहीं भी चीज़, एक चीज़ बहुत मायने रखती है, वो सर जी बेसिक चीज़ है इंसाफ। जिस एरिया में इंसाफ होगा ना सर जी, वहाँ पे मामलात बहुत स्टेबल रहते हैं।
सही।
हमारे मुल्क में सबसे पहला काम ही इंसाफ को ख़त्म किया गया है। शुरू से ही पाकिस्तान बना है तभी से ये मसला शुरू हो गया था। तो इंसाफ अब भी टाइम है, अगर इंसाफ वाला सीन शुरू हो जाता है तो शायद हमारे ये मसाइल नहीं होते। बाकी इंडिया जो ऊपर जाता है ना उसकी वजह यही है कि वो टैलेंट की कदर करते हैं। उनके हर कंपनी में उन्हीं के सीईओ हैं, एप्पल में भी, गूगल में भी, अमेज़ोन में सीईओ उन्हीं के ही हैं।
सर क्या लगता है इंडिया के साथ ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए, ट्रेड करनी चाहिए पाकिस्तान को, या कश्मीर के मैटर को अभी भी मतलब जो है रख के हमें तमाम चीज़ों से नाते तोड़ देने चाहिए?
सर देखें, कश्मीर मेरे ख़्याल में उधर ही ठीक है जो उनके पास ही है, क्योंकि आज तक देखें कि पाकिस्तान बनना उसके बाद से अब तक कश्मीर के नाम पे पता नहीं कितने वो चंदे खाए गए हैं, मतलब हुआ कुछ भी नहीं है ना।
पाँच फरवरी अभी कश्मीर डे मनाया गया है।
हाँ जी बिल्कुल, वो सिर्फ मनाया जा रहा है, उसके लिए किया कुछ भी नहीं जाता। कोई अमली एक भी आज तक तकरीबन हम पच्चीस तीस साल ज़िंदगी को गुजार चुके हैं, आज तक हमने वही बस कश्मीर बनेगा पाकिस्तान वाला नारा सुना है। उसके अलावा अमली हमने कुछ भी नहीं देखा कि कोई आगे बंदा आया हो। उल्टा ये चीज़ होती थी कि उनके हुक्मरान मरवा दिए जाते थे कश्मीर के, और पाकिस्तान में खामोशी छाई रहती थी। जो वहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं उनको भी सपोर्ट नहीं थी, हमारी तरफ से तो स्ट्रगल क्या होनी थी।
ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए भारत के साथ,
ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए मेरे ख़्याल से, बिल्कुल होनी चाहिए।
तिजारत होनी चाहिए। सर आपको पता है वहाँ पे जो ये आल्टो है आम, ये यहाँ पे चालीस लाख रुपए की हुई हुई है, इससे ज़्यादा फीचर्स वाली आल्टो वहाँ पे तीन लाख रुपए की है।
जी सर, इसी तरह ही है ना, वही बात तो है ना कि टैलेंट और टेक्नोलॉजी को प्रमोट कर गया, उन्होंने तलीम पे फोकस किया, हमारा हमारा सारा बजट चला जाता है, हमारी सेफ्टी सिक्योरिटी पे चला जाता है, हमारा तलीमी बजट वन टू परसेंट होता है, तो देख लें सौ में से दो रुपया मिले तो उसमें क्या इम्प्रूवमेंट होगी।
हाँ जी, ये ये है एक आम पाकिस्तानी, ये है आम पाकिस्तानी की सोच। और मैं ये समझता हूँ कि वाकई हालात को बदलना चाहिए, पाकिस्तान को भी जो है वो आगे बेहतरी की तरफ आना चाहिए, पाकिस्तान के भी हालात बदलने चाहिए। इधर आम शहरी को बिजली मिलनी चाहिए, इधर आम शहरी को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, आम शहरी को तमाम हकूक़ मिलने चाहिए। आपकी क्या राय है, आप comment सेक्शन के अंदर बताइएगा। अगली वीडियो तक के लिए अपने मेज़बान अली रज़ा को दे इजाज़त। मुझे अपनी।
चलो दोस्तों, वीडियो खत्म हो गया। और अली भाई, ऐसा तब होगा जब भिखारी कुछ काम करना चाहेगा। भिखारी को बैठे बैठे डॉलर चाहिए, भिखारी को बैठे बैठे पैसे चाहिए, भिखारी हर जगह मंगता है, तो तब्दीली ऐसे नहीं आती है। भिखारी को इजी मनी छोड़कर मेहनत करनी पड़ेगी, दिन रात एक करना पड़ेगा, तब जाकर होगा। और भारत और भारतीयों ने हाड़ तोड़ मेहनत की है, तब जाकर आज हम कामयाब हुए हैं, सफलता मिल रही है हमें। आपकी तरह हाथ पर हाथ धरकर बढ़े नहीं रहते कि चुपचाप कहीं से आ जाए यार, कुछ पैसे जेब में, आज का दिन निकल जाए, बाकी कल का कल देखा जाएगा। आपके यहाँ ये माइंडसेट है। दूसरी बात, आप ईरान की बात हो रही थी, मैं आपको दिखाना चाहूंगा हमारे भारत के एक बाइकर हैं, वो बाइकर ईरान में गए और एक टोल प्लाजा पे गए और उस टोल प्लाजा वाले ने पूछा कि भाई कहां से हो, तो उन्होंने कहा कि भारत। तो उसने टोल टैक्स लेने से मना कर दिया। देखिए
हाँ?
Where country?
India. India.
India.
Yes. Toll? No. Okay. भाई <laughs> इंडिया का नाम ले लो, टोल माफ हो जाता है।
देख लिया आपने, ये तब होता है जब उस देश के लोगों को आपके बारे में पता हो और वो आपकी दिल से इज्जत करते हो। ईरान के लोग दिल से इज्जत करते हैं, अफगानिस्तान के लोग दिल से इज्जत करते हैं। उनको पता है कि भारत जो है हमारा फायदा नहीं उठा रहा, लेकिन हमेशा हमारी मुसीबत में, हमारी मुश्किल घड़ी में हमेशा साथ खड़ा रहा है। और एक दो बार की बात नहीं है, पचासों साल से साथ खड़ा है, इसलिए ऐसा होता है। और ये भारत मनवा रहा है पूरी दुनिया को। अभी देखिए, अभी जब हमने हमारा बजट आया, उस बजट में हमने अपने सारे पड़ोसियों और कई देशों की मदद की, उसमें ईरान भी है। चाबहार पोर्ट के लिए 100 करोड़ रुपए दिए हैं, 100 करोड़ रुपए पाकिस्तानी रुपए में कन्वर्ट करूं तो 300 करोड़ से ऊपर का मामला हो जाता है, 400 करोड़ हो जाएगा, करीब करीब 4 गुना। हमने भूटान को पैसे दिए हैं, हमने नेपाल को पैसे दिए हैं, हमने श्रीलंका को पैसा दिया है, यहां तक कि मालदीव से पंगे चल रहे हैं उसको भी पैसे दिए हैं। इसलिए दिए हैं क्योंकि ये सब लोगों को जरूरत है। भारत उनमें से है कि भारत डॉलर्स जब तक कमा रहा था तो वो अफगानिस्तान के, हाँ आ जाओ अफगान, क्योंकि अफगानियों, अफगान रिफ्यूजियों के नाम पे पैसे मिल रहे थे। और जब, जब डॉलर्स आने बंद हो गए, लात मार के अफगानियों को भगा दिया। हम ये काम नहीं करते हैं, इसलिए हमें इज्जत मिलती, इसलिए हमसे लोग जुड़ रहे हैं, इसलिए मुस्लिम उम्मा के देश भी देख रहे हैं कि नहीं यार, ये सब झूठी बातें फैलाई गई हैं भारत के बारे में, भारत ऐसा है एक्चुअली में। और आप लोग हो चुके हैं एक्सपोज पूरी तरह से, क्योंकि आप लोगों को अपना माइंडसेट बदलना नहीं है, झूठ पर झूठ बोले जाना है हमारे खिलाफ, हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा करना है। करते रहिए प्रोपेगेंडा, हमने तो जो करना था वो कर दिया, और जो करने जा रहे हैं वो तो आपको आइडिया भी नहीं हम क्या करने जा रहे हैं। उसका असर दिख रहा है, लगातार दिख रहा है उसका असर, कि मुस्लिम देश आपको लात मार रहे हैं और हमारे साथ जुड़ रहे हैं, हमारे साथ बिजनेस कर रहे हैं। इससे शर्मिंदगी की बात और क्या हो सकती है कि एक मुस्लिम देश सो कॉल्ड बड़े अफजल मुस्लिम देश पाकिस्तान की बैंड बजा रहे हैं और भिखारियों की तरह ट्रीट कर रहे हैं। सोचने वाली बात है ना। तो उस छद्मावरण से बाहर निकलिए, उस बुलबुले से बाहर निकलिए और हकीकत पर आइए कि हकीकत क्या है। हकीकत यह है कि पाकिस्तानी पूरी दुनिया में बदनाम है। हकीकत यह है कि पाकिस्तान को आतंकवादियों की नजर से देखा जाता है और इसके करतूतें आपने की है ना, इसलिए देखा जाता है। जब तक आप हकीकत नहीं मानेंगे तब तक बदलाव नहीं हो सकते। और बाकी ईरान भारत दोस्ती जिंदाबाद, ईरान अफगानिस्तान दोस्ती जिंदाबाद। <laughs> comment करके आप जरूर बताएं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।